तो यार क्या हाल है and welcome back to the channel और आज के इस टेक मंगलवार के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ 5 ऐसे iOS 13 shortcuts जिने आपको इंस्टॉल करना चाहिए अभी के अभी तो यार इस वीडियो को एंड तक देखना और अगर इसको लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर तो स्वागत है आप सबका I am digitally yours youtube channel पे मैं हूँ डीडी आपका यार और ये है टेक मंगलवार तो जो सबसे पहला shortcut है इसका नाम है alarm with intervals इसकी मदद से आप एक alarm set करते समय multiple alarm set कर सकते हैं एक specific interval पे प्रेस करेंगे इस shortcut पे और उसके बाद choose करेंगे एक specific time मैं select कर रहा हूँ 4.45 pm प्रेस करेंगे ok पे और अब हम enter करेंगे number of alarms जो हमें चाहिए मैं लिख रहा हूँ 7 और उसके बाद प्रेस करूँगा ok और अब आप देख सकते हैं कि हमारे पास हर 5 minute के interval पे एक नया alarm set है horizontal, vertical या grid layout में प्रेस करेंगे इस shortcut पे उसके बाद select करेंगे कुछ images अपने photos के app से उसके बाद select करेंगे एक specific order और देंगे एक margin और उसके बाद choose करेंगे एक specific layout मैं choose कर रहा हूँ grid layout और इसने automatically convert कर दिया है मेरे images को एक grid layout में अब इस share बटन की मदद से मैं इसे share कर सकता अगर आप ढूणना चाते हैं बहुत ही बढ़िया animated gifs तो ये next shortcut आपके बहुत काम आएगा इसका नाम है get gif प्रेस करेंगे इस पे और उसके बाद search करेंगे वो topic जिस पे हमें animated gifs चाहिए मैं लिख रहा हूँ friends और मेरे पास धेर सारे options आ जाते हैं animated gifs के इस पे tap करके मैं इसे copy कर सकता हूँ और use कर सकता हूँ मेरे अलग-अलग apps में अगर आपके पास हैं बहुत ही लंबे PDF और आप चाहते हैं कि उसमें से extract करें एक specific page या एक specific set of pages तो ये next shortcut आपके बहुत काम आने वाला है इसका नाम है extract PDF क्लिक करेंगे इस पे और उसके बाद चूज करेंगे और यहां हमारे पास दो options आते हैं मैं select कर रहा हूँ a few pages और यहां मैं choose करूँगा first और 16th page और प्रेस कर दूँगा done पे और अब आप देख सकते हैं कि हमने extract कर लिया है first और 16th page इस PDF फाइल से और आज का जो last shortcut है ये बहुत useful है students के लिए अगर आप class में या आपने teachers के notes ले कर सकते हैं सिर्फ प्रेस करना है इस shortcut पे और यह automatically activate कर देगा microphone अब आप जो भी इसमें बोले यह automatically record करेगा और उसको convert कर देगा एक note में और save कर देगा notes के app में तो यार वीडियो कैसे लगा प्लीज बताना comments में अगर अच्छा लगा है तो इसको like और share कर दो और अगर चैन जिसमें हम लोग बात करने वाले हैं पांच ऐसे awesome chrome extensions के बारे में जिनके बारे में शायद आप नहीं जानते होंगे तो उस वीडियो को miss मत करना तब तक के लिए अपने अपने घरों में स्वस्त रहिए मस्त रहिए और यस्त रहिए कर दो कुछ में से आपिन